नमस्कार आदाप मैं हुसानिया खान आप देख रहे हैं प्रहार टेम्स मुम्रा काउसा में कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ते ही जा रही है 16 में को मुम्रा काउसा में 20 मामने सामने आए है यानि मुम्रा काउसा में अब कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर 173 हो गए है इसी के साथ आपको बता दे की कोरोना वाइरस के वज़ा से देश भर में लागू हुए लोकडाउन से डिप्रेशन बढ़ने की खबर बहुत दिनों से सामने आ रही है लेकिन अब लोग इस डिप्रेशन का शिकार होना भी शुरू हो गए है नवी मुंबई के खारगर इलाके से खबर है कि किराए के फ्लैट में रहने वाले टीवी कलकार मनमीत ग्रेवान ने लोकडाउन के वज़ा से डिप्रेस होकर खुद की जान ले ली 32 वर्षी ये अभिनेता अपनी पत्नी के साथ छोटे से फ्लैट में किराए पर रह रहे थे देश में लोकडाउन लागो होने के वज़ा से शूटिंग और टीवी सीरियल्स पर रोक लगी हुई है मनमीत एक स्ट्रगलिंग एक्टर है और वो छोटे मोटे रोल किया करते थे और अपनी पत्नी को संभालते थे मगर लोकडाउन के वज़े सारी चीजों पर रोक लगी हुई है जिसके वज़ा से मनमीत काफी डिप्रेस हो गए थे और वो कर्ज में भी डूबे हुए थे और लोकडाउन ने उन्हें बहुत ही परिशान कर दिया था परिशान होकर उन्होंने बीते शुक्रवार को देर रात अपने घर में फासिल लगाकर आत्महत्या कर ली तो इसी के साथ प्रहार टाइम्स की सबी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुचे ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें